सफलता और संघर्ष की स्थिति शुरू होगी शनिदेव की साढ़ेसाती। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। मैंने पहले कई बार बताया कि अप्रैल महीने में सभी ग्रहों का राशि परिवर्तन होने वाला है। उसमें राहु, केतु और गुरु महाराज के राशि परिवर्तन का विश्लेषण हमने राशि के अनुसार स्वतंत्र रूप से किया है। अब हम शनि महाराज के राशि परिवर्तन का अध्ययन कर रहे हैं। उनके इस राशि परिवर्तन का आपकी मीन राशि पर क्या प्रभाव होगा, इस संदर्भ में अब हम विस्तार से वार्तालाप करेंगे। ग्रहों का भ्रमण, उनकी स्थिति और उसका मनुष्य जीवन पर होने वाला परिणाम, इसका अध्ययन ज्योतिष में किया जाता है। ग्रह जब राशि परिवर्तन करते हैं तो उनका बड़ा परिणाम राशि के अनुसार हर जातक पर होता है, अर्थात वह परिणाम शुभ और अशुभ दोनों प्रकार का हो सकता है। उस अनुसार आने वाले 29 अप्रैल को बहुत बड़ी घटना होने वाली है, क्योंकि इस दिन शनि महाराज राशि परिवर्तन करने वाले हैं। मकर राशि से कुंभ राशि में इस प्रकार उनकी यात्रा रहेगी। उनके इस राशि परिवर्तन का आपकी राशि पर क्या प्रभाव होगा, इसे अधिक विस्तार से समझने के लिए सबसे पहले हम शनि महाराज के संदर्भ में संक्षेप में जानकारी समझ लेते हैं। एक महत्वपूर्ण विषय है शनि महाराज का संपूर्ण राशि चक्र को भ्रमण करने के लिए 29 से 30 वर्ष का समय लगता है, अर्थात लगभग 30 वर्षों के बाद शनि महाराज कुंभ इस अपनी पसंदीदा राशि में मूल त्रिकोण राशि में प्रवेश करने वाले हैं। लेकिन कुछ दिनों में वे पुनश्च वक्री होकर मकर राशि में जाएंगे। अपने पसंदीदा घर से बाहर निकलना किसी को पसंद नहीं आता, शनि महाराज को भी पसंद नहीं आएगा। फिर भी अधूरी जिम्मेदारियों को पूर्ण करने के लिए वे पीछे आएंगे। 12 जुलाई 2022 को पुनश्च मकर राशि में प्रवेश करेंगे और जनवरी 2023 तक वही विराजमान रहेंगे। उसके बाद पुनश्च कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। यहाँ से उनकी शुभता अधिक बढ़ेगी। अब हम राशि के अनुसार उनके फलों का विश्लेषण करते हैं तो उनके इन दोनों गोचर का हमें विचार करना चाहिए, तभी हम उचित फलकथन तक पहुंच सकेंगे। आपके राशि के लिए उनकी भूमिका क्या रहेगी, यह आपको उसके बाद ही समझ में आएगा। उस अनुसार आप अपने कार्यों की, उपायों की उचित योजना बना सकते हैं। शनि महाराज की इस यात्रा के शुभ फल प्राप्त कर सकते हैं।
एक और बात है, जो ज्येष्ठ व्यक्ति है अर्थात 45 या 50 वर्ष के आगे जिनकी आयु है, उन्होंने 30 वर्ष पहले के काल को स्मरण करना चाहिए। उस काल में आपका जीवन कैसा था, उसी के अनुसार सामान्य परिणाम आपको प्राप्त होंगे। अर्थात थोड़ा अंतर निश्चित रूप से होगा, क्योंकि तब आपको अलग ग्रह की महादशा होगी और वर्तमान में अलग ग्रह की महादशा होगी। कोई भी ग्रह महादशानाथ के अनुसार ही फल प्रदान करता है। परिणाम स्वरूप थोड़ा अंतर निश्चित रूप से आएगा, लेकिन मूल प्रवृत्ति समान रहेगी। अर्थात आप मूल रूप से अध्ययन करें कि शनि क्या फल देगा, तो 30 वर्ष पूर्व अपने जीवन का स्मरण करें, आपको वही फल नजर आएंगे। कुल मिलाकर शनि महाराज की साढ़ेसाती, उनकी ढैया, उनका राशि परिवर्तन, यह सब अत्यंत महत्वपूर्ण विषय होते हैं। शनि महाराज की साढ़ेसाती भी एक स्वतंत्र और गहन विषय है। साढ़ेसाती का नाम सुनते ही अच्छे अच्छों को पसीने छूट जाते हैं, क्योंकि एक प्रकार का भय उस संदर्भ में फैला हुआ है। वास्तव में शनि महाराज का नाम साढ़ेसाती के बिना अधूरा रहता है, इसीलिए उस संदर्भ में भी हम संक्षेप में समझ लेते हैं। सबसे पहले तो साढ़ेसाती अशुभ होती है, यह विषय दिमाग से निकाल दें, क्योंकि कुछ राशियों के लिए वह शुभ होती है। इतना ही नहीं, साढ़ेसाती में भव्य दिव्य उन्नति हो सकती है। इसके कई उदाहरण बताए जा सकते हैं। वास्तव में साढ़ेसाती के माध्यम से शनि महाराज हमें समझ देते हैं, जिम्मेदारियों का स्वीकार करना सिखाते हैं, अच्छे बुरे के प्रति जागरूक करते हैं। अर्थात उसके लिए मूल कुंडली में शनि की स्थिति भी निर्भर होती है। लेकिन साढ़ेसाती के संदर्भ में कहा जाए तो कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में हो, उसके पीछे के राशि में जब शनि महाराज प्रवेश करते हैं तो साढ़ेसाती का प्रथम चरण शुरू होता है। राशि में प्रवेश होने के बाद साढ़ेसाती का दूसरा चरण शुरू होता है। साथ ही आपके राशि के आगे की राशि में जब वे प्रवेश करते हैं तो साढ़ेसाती का तीसरा और अंतिम चरण शुरू होता है। इस प्रकार तीन राशियों की उनकी यात्रा को साढ़ेसाती कहा जाता है। अब प्रश्न यह उपस्थित होता है कि सभी राशियों पर शनि महाराज के साढ़ेसाती का प्रभाव क्या एक जैसा होता है? तो ऐसा कतई हो नहीं सकता। हर राशि के लिए उनके प्रभाव की दिशा अलग होती है। उस अनुसार मीन राशि के दृष्टि से विचार करें तो मीन जातकों के लिए साढ़ेसाती का प्रथम चरण उन्नति करने वाला, सफलता देने वाला, विभिन्न माध्यमों से आर्थिक लाभ प्रदान करने वाला, पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूर्ण करने वाला रहता है। अर्थात प्रथम चरण शुभ रहता है, लेकिन दूसरे चरण में जातक को संघर्ष का सामना करना पड़ता है। इस अवधि में जातक अकेलेपन का अनुभव करता है।
उनके मन को निराशा घेर लेती है। इस अवधि में मीन जातक यदि अपने मानसिक बल से संघर्ष करते हुए सभी जिम्मेदारियों को पूर्ण करते हैं तो तीसरा चरण लाभकारी रहता है। अन्यथा मीन जातकों को साढ़ेसाती की सबसे अधिक परेशानी तीसरे चरण में होती है। शनि महाराज कुंभ राशि में प्रवेश करने वाले हैं, जिस कारण मकर राशि के लिए साढ़ेसाती का अंतिम चरण शुरू होगा। कुंभ राशि के लिए दूसरा तो मीन राशि के लिए प्रथम चरण शुरू होगा। साथ ही धनु राशि की साढ़ेसाती से मुक्ति होगी। संक्षेप में कहा जाए तो साढ़ेसाती का प्रभाव सभी राशियों पर विभिन्न प्रकार से होता है। वास्तव में कुछ राशियों के लिए यह लाभकारी भी सिद्ध होती है। प्रथम चरण में यदि जातक अपनी सभी जिम्मेदारियों को, सभी कर्तव्यों को पूर्ण करता है तो साढ़ेसाती में होने वाली उन्नति कल्पना से परे है। इस बात को सभी जातकों ने विशेष रूप से ध्यान में लेना चाहिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।
मीन राशि की दृष्टि से विचार करें तो शनि महाराज राशि परिवर्तन करेंगे तब आपके लिए साढ़ेसाती का प्रारंभ होगा। उनकी यात्रा अब तक आपके लाभ स्थान से शुरू थी। उनका यह गोचर आपके लिए लाभकारी एवं इच्छा पूर्ति करने वाला सिद्ध हुआ। उनके शुभ परिणाम आपको निश्चित मिले होंगे। अब 29 अप्रैल को वे राशि परिवर्तन कर आपके व्यय स्थान में प्रवेश करेंगे। मैंने आपको पहले भी कहा है कि कुंभ राशि शनि महाराज की पसंदीदा और मूल त्रिकोण राशि है। परिणाम स्वरूप मकर राशि की तुलना में कुंभ राशि के शनि महाराज से जातक को शुभ फल अधिक प्राप्त होते हैं। लेकिन जैसा हमें पता है कि कुंडली के व्यय स्थान को नकारात्मक स्थान माना जाता है, जिस कारण पसंदीदा राशि में होने के बाद भी कहीं न कहीं नकारात्मक प्रभाव आपको निश्चित रूप से प्राप्त होगा। महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ से आपके लिए साढ़ेसाती का चरण शुरू होगा, जिसके कारण आपको थोड़ी परेशानी हो सकती है, लेकिन आप उसकी अधिक चिंता न करें, क्योंकि इस अवधि में आपके राशि स्वामी गुरु महाराज आपके राशि में विराजमान है। वहाँ वे हंस योग का निर्माण करेंगे, जो पंच महापुरुष योगों में से एक अत्यंत शुभ राजयोग माना जाता है। परिणाम स्वरूप भले ही शनि महाराज व्यय स्थान से संघर्ष में वृद्धि करते हो, उसके बाद भी राशि स्वामी आपको उस संघर्ष का सामना करने का बल प्रदान करेंगे। संक्षेप में, भले ही शनि महाराज का गोचर अशुभ स्थान में हो, आपके लिए साढ़ेसाती की शुरुआत हो, फिर भी आपने धैर्य से मार्गक्रमण करना चाहिए, अपना काम ईमानदारी से करना चाहिए, वह आपके लिए लाभकारी रहेगा।
व्यय स्थान से शनि महाराज की तृतीय दृष्टि आपके द्वितीय अर्थात परिवार के स्थान पर होगी। मीन राशि के लिए शनि महाराज अकारक है। अकारक ग्रह और उनकी व्यय स्थान से पड़ने वाली दृष्टि से पारिवारिक विवाद होना, पारिवारिक शांति ऐक्य भंग होना, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। वास्तव में इस अवधि में आर्थिक हानि होने की संभावना को नकारा नहीं जा सकता। साथ ही आपकी वाणी में उग्रता आएगी, उसका भी नकारात्मक प्रभाव आप पर निश्चित रूप से होगा। संक्षेप में शनि महाराज की यह दृष्टि आपके लिए अशुभ रहेगी। परिणाम स्वरूप द्वितीय स्थान के कारकत्व में आने वाली सभी चीज़ों के प्रति आपने सावधान रहना चाहिए। शनि महाराज की सप्तम दृष्टि आपके षष्ठ स्थान पर होगी। कुंडली को के षष्ठ स्थान से नौकरी, स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी, शत्रुओं को देखा जाता है। यह दृष्टि व्यय स्थान से पड़ने वाली व्यय की दृष्टि होने के कारण मीन जातकों के लिए विदेश में नौकरी के अवसर निर्माण हो सकते हैं। वैसे शुभ योग कुंडली में निर्माण होंगे, इसीलिए जो जातक नौकरी के उद्देश्य से विदेश जाने के लिए इच्छुक हो, उन्होंने इस अवधि का सदुपयोग करते हुए प्रयास बढ़ाए। प्रतिस्पर्धी एवं शत्रुओं पर विजय प्राप्त करते हुए आप सफलता की ओर बढ़ने वाले हैं। नौकरी में बड़ा कर्तृत्व करोगे। ऐसी छोटी बड़ी लाभकारी घटनाएं आपके साथ हो सकती है। शनि महाराज की यह दृष्टि आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगी। शनि महाराज की दशम दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर होगी। शनि महाराज भले ही स्वराशि में हो, लेकिन वे आपके व्यय स्थान में विराजमान होंगे। उनके इस दृष्टि के प्रभाव से आप धार्मिक कार्यों में सम्मिलित होगे, आध्यात्मिक दृष्टि से मार्गक्रमण करोगे। आध्यात्मिक दृष्टि से जब हम ग्रहों का विचार करते हैं तो गुरु, केतु, चंद्र और शनि, यह चार ग्रह अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। पुनर्जन्म की दृष्टि से जब विचार करेंगे तो इन चारों ग्रहों की स्थिति को देखा जाता है। इन सभी दृष्टियों से विचार करें तो शनि महाराज आपके व्यय स्थान में प्रवेश करने वाले हैं। वहां से उनकी दृष्टि आपके भाग्य अर्थात धर्म स्थान पर होगी। इस स्थान से पुनर्जन्म भी देखा जाता है। परिणाम स्वरूप शनि महाराज के दृष्टि से आपका भाग्य स्थान समृद्ध होगा। इस अवधि में आपके हाथों से छोटे बड़े आध्यात्मिक सामाजिक कार्यक्रमों का आयोजन होना, उसके लिए खर्च करना, धर्म के लिए महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में आपका नाम सामने आना, समाज में मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होना, ऐसे शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर मीन राशि के लिए साढ़ेसाती का प्रथम चरण शुरू होगा। फिर भी अधिक चिंता न करें, क्योंकि साढ़ेसाती में सभी को परेशानी नहीं होती।
बस वास्तव में साढ़ेसाती में बड़ी उन्नति हुई है, ऐसे कई लोगों की सूची मैं आपको दे सकती हूँ, क्योंकि साढ़ेसाती आपको कर्तव्य सिखाने के लिए, जिम्मेदारी समझाने के लिए आती है। इसीलिए साढ़ेसाती शुरू होने पर आपने जिम्मेदारी और कर्तव्यों की ओर मुख्य रूप से ध्यान देना चाहिए। वे यदि आप करते हो तो आप सफलता प्राप्त करते हो। 12 जुलाई 2022 को शनि महाराज वक्री होकर पुनश्च पीछे की राशि अर्थात आपके लाभ स्थान में प्रवेश करेंगे। 17 जनवरी 2023 तक वे वही विराजमान रहेंगे। इस समय काल में पुनश्च आपके लिए लाभ एवं उत्साहपूर्ति के अवसर निर्माण करेंगे। लाभ स्थान से शनि महाराज की तृतीय दृष्टि आपके राशि पर, सप्तम दृष्टि पंचम स्थान पर और दशम दृष्टि अष्टम स्थान पर होगी। इन सभी स्थानों के शुभ फल आपको 12 जुलाई 2022 से 17 जनवरी 2023 तक प्राप्त होंगे, क्योंकि तब शनि महाराज मकर राशि और आपके लाभ स्थान में होंगे, जो उपचय स्थान होने के कारण उन्हें विशेष रूप से अच्छा लगता है। लेकिन उसके पहले का गोचर हम देखते हैं तो लाभ और व्यय इन दोनों स्थानों के फल वे आपको प्रदान करेंगे। साथ ही अपनी दृष्टियों द्वारा द्वितीय, षष्ठ और भाग्य स्थान का फल वे आपको प्रदान करेंगे। शनि महाराज आपके राशि स्वामी के समग्रह के रूप में जाने जाते हैं, इसीलिए उनसे मीन जातकों ने अधिक शुभ फलों की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। इस अवधि की सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपके राशि स्वामी राशि में प्रवेश करने वाले हैं। 13 अप्रैल को गुरु महाराज आपके राशि में प्रवेश कर हंस योग का निर्माण करेंगे, जिसके शुभ फल आपको प्राप्त होंगे। ज्योतिष नियमों के अनुसार राशि स्वामी जब बलवान अवस्था में होता है तब अन्य ग्रहों का सहयोग मिले या न मिले, लेकिन जातक को भरपूर लाभ प्राप्त होता है, क्योंकि राशि स्वामी बलवान होने से अन्य छोटी बड़ी समस्याओं का सामना करने का सामर्थ्य उसमें होता है। meen Rashi की दृष्टि से 13 अप्रैल को गुरु महाराज आपके राशि में प्रवेश करेंगे। साथ ही शुक्र भी वहां आकर उच्च अवस्था को प्राप्त होगा। उनके इस स्थिति से आपको शुभ फल प्राप्त होंगे। इस समय काल में उपायों की दृष्टि से विचार करें तो शनि महाराज को कर्म फल दाता कहा जाता है, क्योंकि वे कर्म के अनुसार फल प्रदान करते हैं। उनके अशुभ फलों की तीव्रता कम करने के लिए, शुभ फलों में वृद्धि करने के लिए एक सर्वोत्तम उपाय है, वह शिव उपासना है। उस अनुसार शनि महाराज के इस गोचर काल में मीन जातकों ने महादेव का गन्ने के रस से अभिषेक करना चाहिए, उसके शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे।
इस प्रकार शनि महाराज का राशि परिवर्तन समझने के लिए हमने मेष से लेकर मीन राशि तक हर राशि के लिए स्वतंत्र वीडियो किया है। आप अपने राशि का वीडियो देखें, लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों को उनके राशि के वीडियो शेयर करें। पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।